सिनियर सिटिजन वेलफेर एशोशेन समाज सिवा के छेतर में निरंतर कारिय कर रही है इस दिशा में गांधी जहनती के अउसर पर संस्था की तरब से नरेला सिर्द डियेवी पब्लिक स्कूल में आजादी कामरत महुतसव नाम से कारिकर्म का अयोजन किया गया जिसमें विसेज तोर पर हेल्थ चेकप केम्प लगाया गया कारिकर्म में डियेवी स्कूल के होनहार चात्रों को भी संबानित किया गया साथ ही सीनियर सिटिजन की डैमन जूबली भी मनाई गई Senior Citizen Welfare Association के बैनर के नीचे ये कारिय करम हो रहा है, ये DAV CP School, DDA B4 में उपस्तित हैं, हम आजादी का अमरत मौस्व बना रहे हैं, साथ में जो हमारे Senior Citizens 75 क्रॉस कर चुके हैं, उनकी Diamond Jubilee Celebrations कर रहे हैं और साथ में जो है, जो इस स्कूल के टापर हैं, स्टुडेंट्स, उन मेरिटोरिय स्टुडेंट्स को सम्मान करना हैं, और सभी नरेला क्षेतर के विशिश रतिधी पहुचे हुए हैं दिल्ली के संथ परमानंद के अनुबिव डाक्टरस ने लोगों के स्वास्थय की जाच की, इस दोरान टेस्ट, ट्रीट्मेंट और मेडिसन, सब मुफ्त दी गई नरेला छेतर के समाथ सेवियों का मानना है कि ऐसे कारिकरम आयोजित होते रहने चाहिए कारिकरम में दिल्ली पुलिस के ट्रैफिक इंस्पेक्टर भी शामिल हुए, उन्होंने इस कारिकरम की तारीफ की साथ ही उन्होंने कहा कि दिल्ली पुलिस भी अपने स्तरबर बुजर्गों की शुरक्षा करती है लेकिन ऐसे कारिकरम आयोजित करके बुजर्गों के स्वास्ते का ख्याल रखना एक बेहितर कदम है आज के अधुनिक यूग में सभी लोग एक तो एक दो दो संतान है सभी के पास और दूसरा कामकाज का बोज इतना है कि किसी के पास समय नहीं है कि वो सिनियर सिटिजन का ख्याल रखे है आज के यूग में ज़्यादा तर दिखा गया कि रिटाइड और सिनियर सिटिजन अकेले ही जीवन ही आपन करते है इसमें दिल्ली पुलिस ने भी सिनियर सिटिजन सेल बना रखी है और सिनियर सिटिजन के लिए समय समय पर दिल्ली पुलिस अभियान चलाती रहती है और सिनियर सिटिजन से जो बीट ओफिशर हैं जाके उनकी समस्याएं पूछते हैं और उनकी समस्याओं का समाधान करते है एस पी जून सिनियर सिटिजन वेलफेर एशुजन के फाउंडर है और इस संस्ता को खड़ा करना सदाराम गुपता का सपना था जिसे उन्होंने साल 2008 में पूरा किया इस संस्ता को बनाने के पीछे भी खास वज़े रही पोदा रोपन किया जाए जिससे कि वह ताम उमर उसको कोई पानी देता रहे तो उस टेम में आठ अगस्त 1948 में में मेरा जनम हुआ और आठ अगस्त 2008 को मैंने इस संस्ता का गठन का निरने लिया और आज हमारे इस तरह के कारिकरम ना सिर्फ समाज में लोगों को एक जुट रखने का काम करते हैं बल्कि बुजर्गों को भी अकेला मैसूस नहीं होने देते क्योंकि ऐसे कारिकरम से उनके स्वास्ते और बाखी जुरूरतों का बहतर तरीके से ख्यार रखा जा सकता है दिली से नवदी टुड़े के लिए दीपक दया की रिपोर्ट